आम में फूल खिलने के दौरान किसी भी तरह के रासायनिक दवाओं का प्रयोग ना करें, जिससे फसल पूरी तरह बर्बाद हो सकता है। वहीं इस संबंध में पूसा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा के अन्वेषक अखिल भारतीय फल अनुसंधान परियोजना एवं सह निदेशक अनुसंधान डॉक्टर एस के सिंह ने बताया कि इस दौरान सिंचाई कतई नहीं करनी चाहिए, अन्यथा भारी नुकसान होगा। टिकोले आम के छोटे छोटे फल के गिरने से रोकने के लिए अथवा आवश्यक है। प्लानोफिक्स एक मिली दवा का प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि कीटनाशक का प्रयोग इसलिए किसानों को नहीं करना चाहिए क्योंकि जिस समय फूल काफ़ी मात्रा में आम में होता है, उस दौरान बगीचे में मधुआ अपना काम करते हैं, जिससे फसल अच्छा होने का संकेत होता है। अगर इस दौरान फसल पर किसी तरह का कीटनाशक दवा का छिड़काव होता है तो उससे मधुआ को नुकसान होता है और वह चला जाता है, जिससे फसल पर नुकसान होने का खतरा रहता है। और साथ ही अगर जिस समय मधुआ अपना काम करता हो और उस दौरान किसान मंजर पर किसी प्रकार का कीटनाशक दवा का छिड़काव करता है तो वह खुद को नुकसान होने के कारण फसल को नुकसान कर वह बगान से चला जाता है।